हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं एहतेशाम अहमद और आप देख रहे हैं technical jazbaa चैनल। अगर आपके अंदर है टेक्निकल नॉलेज सीखने का जज्बा तो अभी सब्सक्राइब कर लें इस technical jazbaa चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको मिल सके हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन। तो आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं जैसा कि चल रहा था सीक्वेंस MS Word का, इसके बीच में मोबाइल फ़ोन हो या computer हो, इससे रिलेटेड ट्रिक मैं लाता रहूँगा, लेकिन जो मेरा सीक्वेंस चल रहा है वो चलता रहेगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अब हम एडवांस ऑफिस के बारे में बात करेंगे, वो सारे सिंपल सेटिंग के बारे में बात नहीं करेंगे। तो आज मैं बात करने वाला हूँ MS Word में हेडर और footer से रिलेटेड एक सेटिंग के बारे में। अगर आप चाहते हैं कि चैप्टर वाइज एक ही डॉक्यूमेंट्स में तीन चार पेज पर एक तरह का हेडर और तीन चार पेज पेज के बाद आपका जो है वो हेडर चेंज हो जाए, फिर उसके बाद जब भी आपका चैप्टर चेंज हो आप चाहें कि हेडर चेंज कर लें, मतलब एक ही document में आप तीन चार पाँच तरह का हेडर लगाना चाहते हैं, तो इसके लिए क्या करना होगा आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। तो उसके लिए करना होता है लिंक ब्रेक। तो आज के इस वीडियो में आप लगातार बने रहेंगे, बिना फॉरवर्ड किए आप लास्ट तक इस वीडियो को देखेंगे। उम्मीद है कि बहुत ही आसानी से आप समझ जाएंगे कि कैसे चैप्टर वाइज आप डिफरेंट डिफरेंट हेडर लगा सकते हैं एक ही डॉक्यूमेंट्स में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को।
हेडर और footer तो बहुत ही कॉमन सी चीज़ है, अगर MS Word को यूज़ करता है तो उसे अच्छे से ये आता होगा कि हेडर और footer कैसे लगाया जाता है। अब हेडर और footer में एक और कॉमन सी चीज़ है कि आप फर्स्ट पेज पर चाहें तो डिफरेंट हेडर लगा सकते हैं, या फिर आप चाहें तो ऑड और इवन पर अलग-अलग लगा सकते हैं। सिंपल हम यहाँ पर एक कॉमन से हेडर को लगाएंगे, कोई ज़्यादा स्टाइल वाला हेडर नहीं लेंगे। ये बात आपको पता होगा कि इंसर्ट टैब में जाने के बाद header footer group में आप यहाँ से हेडर कोई भी डिज़ाइन का ले सकते हैं, footer है, नंबर है, सब है। तो यहाँ हमें वो काम नहीं करना, डायरेक्टली हम एक सिंपल हेडर लगाते हैं। सिंपल हेडर लगाने के लिए हम चाहें तो डबल क्लिक कर लेते हैं हेडर वाले एरिया पर। तो यहाँ हम करते हैं डबल क्लिक और ये एक्टिव हो चुका है हेडर। तो अब यहाँ हम एक दिखाते थे आपको कि यहाँ इजीली जो है सिंपल दिया हुआ है कि डिफरेंट फर्स्ट पेज, अगर यहाँ जो हेडर लगाते हैं तो फर्स्ट पेज पर अलग और बाकी सारे पेज पर अलग एक ही तरह का हेडर लगाया जा सकता है। डिफरेंट ऑड और इवन, तो ऑड और इवन पर भी डिफरेंट लगा सकते हैं। जैसे ऑड इवन पर डिफरेंट लगाना तो कॉमन सी बात है, जैसे एक तरफ आप चाहते हैं कि बुक का नाम लिखें, दूसरी तरफ चैप्टर वाइज चेंज कर करके जो भी चैप्टर का नाम है वो लिखें। तो इस तरह से आप ऑड और इवन पर अलग अलग कर सकते हैं। अभी हमें क्या करना है कि जैसे मेरा कोई बुक वाइज मैंने एक नोट्स बनाया है तो चैप्टर वाइज हम चाहते हैं कि चेंज कर दें। जैसे तीन चार पेज पर अगर अलग तरह का हेडर है तो वहाँ अलग तरह का दिखे और तीन चार के बाद अलग चैप्टर चेंज होता है तो वहाँ से मेरा हेडर चेंज हो जाए। तो वो कैसे होता है चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में। तो वीडियो को आप पूरा देखेंगे, अच्छी तरह से देखेंगे, बीच में फॉरवर्ड नहीं करेंगे। आप अगर फॉरवर्ड कर देते हैं वीडियो को तो आपको समझ नहीं आएगा। लास्ट तक वीडियो में बने रहें, आप आसानी से समझ लेंगे कि कैसे होता है। तो यहाँ सबसे पहले हम यहाँ लिख लेते हैं MS Word, थोड़ा साइज़ बढ़ा लेते हैं, यहाँ लिख लेते हैं MS Word। तो ये MS Word का डॉक्यूमेंट्स हो गया। तो ये फर्स्ट वाला हेडर है। अब बिल्कुल यही हेडर जो है आपके सभी पेज पर लगा होगा, देख सकते हैं। तो सभी पेज पर यही हेडर है। यहाँ शुरू हो रहा है मेरा ऑफिस बटन, तो यहाँ ऑफिस बटन के बारे में हमें लिखना है। तो अभी सिंपली अगर हम ऑफिस बटन यहाँ लिखते हैं तो ऑफिस बटन ऊपर भी लिख देगा। जैसे यहाँ पर हम लिख लेते हैं ऑफिस बटन। वापस ऊपर चलते हैं तो देखते हैं कि ऊपर भी जो है ये ऑफिस बटन लिख दिया गया। तो ऐसा नहीं करना है, ऊपर जो है MS Word है तो MS Word ही रहे, यहाँ ऑफिस बटन हो। तो इसके लिए हमें करना ये होगा कि चलते हैं सबसे पहले लेआउट में, यहाँ करना है हमें लिंक को ब्रेक, सेक्शन स्टार्ट करना है दूसरा वाला हेडर का। तो आप डायलॉग बॉक्स लंचर पर क्लिक करें पेज सेटअप के, या फिर मार्जिन में जाने के बाद आप कस्टम मार्जिन पर क्लिक करें, दोनों ही जगह से आप कर सकते हैं। तो ये डायलॉग बॉक्स ओपन होता है पेज सेटअप का। तो सबसे नीचे दिया हुआ है अप्लाई टू, यहाँ आप आ जाएं डायरेक्टली और होल document से हटा करके आप दिस पॉइंट फॉरवर्ड पर सेलेक्ट कर लें और यहाँ से कर देते हैं ओके। जैसे मैंने दिस पॉइंट फॉरवर्ड पर सेलेक्ट करने के बाद ओके किया तो यहाँ आप देख सकते हैं हेडर सेक्शन 2 स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ से दूसरा हेडर हम चाहें तो अब लगा सकते हैं, लेकिन अभी भी जैसे हम हेडर लगाएंगे तो ऊपर वाला हेडर भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ सेम एज प्रीवियस, मतलब पीछे वाला सेम सेम चेंज होगा। तो इसके लिए क्या करना होगा हमें, यहाँ आ जाते हैं डिज़ाइन टैब में और नेविगेशन ग्रुप में आप देख सकते हैं लिंक टू प्रीवियस, जो कि पहले हाईलाइट नहीं था, ये अब हाईलाइट है। इसे कर देते हैं डिसेबल, ये पहले से एनेबल है। तो यहाँ से हमने कर दिया जैसे डिसेबल, यहाँ से हट गया सेम एज प्रीवियस। अब यहाँ जो भी हम चेंजेस करेंगे वो ऊपर में चेंज नहीं होगा, बल्कि इसके नीचे का सारा जो है वो चेंज हो जाएगा। तो यहाँ हम लिख लेते हैं ऑफिस, ऑफिस बटन। अब ज़रा ऊपर चलते हैं और आपको दिखाते हैं। MS Word है, ऊपर में MS Word होगा, नीचे ऑफिस बटन हो गया होगा उसके। तो एक और चेंजेस करके आपको दिखाते हैं, बिल्कुल सेम प्रोसेस है। तो हम नीचे आते हैं और नीचे आते हैं, वो थर्ड पेज पर मैंने चेंज किया है। अब यहाँ आ गए हम फिफ्थ पेज पे और यहाँ स्टार्ट होता है होम टैब के बारे में। तो हम यहाँ चाहते हैं कि होम टैब का सेक्शन स्टार्ट कर दें, तो यहाँ हमें स्टार्ट करना होगा हेडर सेक्शन 3। इसके लिए बिल्कुल सेम प्रोसेस, आप चलते हैं लेआउट टैब में और यहाँ डायलॉग बॉक्स लॉन्चर पर क्लिक करके मैं ओपन कर लेता हूँ पेज सेटअप का डायलॉग बॉक्स। और यहाँ एक और ऑप्शन बढ़ चुका है दिस सेक्शन, तो दिस सेक्शन हमें नहीं लेना है और ना ही होल डॉक्यूमेंट्स। तो यहाँ जो मैंने पहले लिया था दिस पॉइंट फॉरवर्ड, वही लेना है। ले लिया मैंने दिस पॉइंट फॉरवर्ड, ये नाम याद रखेंगे। और फिर कर लेते हैं ओके पर क्लिक। ओके पर जैसे क्लिक किया मैंने, सेक्शन 3 स्टार्ट हो चुका है और बिल्कुल सेम वही सेम एज प्रीवियस लिखा हुआ है, तो इसे हटाना होगा। इसके लिए हम चलते हैं डिज़ाइन टैब में और यहाँ नेविगेशन ग्रुप में लिंक टू प्रीवियस पर एक बार क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ से हट चुका है सेम एज प्रीवियस और अब यहाँ हम चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ हम लिख लेते हैं इंसर्ट टैब। देख सकते हैं कि मैंने कर दिया इंसर्ट टैब। अब नीचे तो इंसर्ट टैब हो चुका होगा, फिर आपको जहाँ चेंज करना होगा वहाँ चेंज कर लेंगे, लेकिन ऊपर चलते हैं तो ये ऑफिस बटन जो है वो ऑफिस बटन ही है और उसके ऊपर आते हैं तो MS Word जो था वो अब भी MS Word है। तो इस तरह से आप जितने भी सेक्शन वाइज चाहें बदलना बदल सकते हैं।
आप चाहें तो सिर्फ इवन वाले को बदलना चाहें तो इवन वाले को बदलें, ऑड वाले में same same M S Word M S Word M S Word रहने दें। तो इस तरह से आप जो भी चाहेंगे कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल। तो ये लिंक कैसे ब्रेक करते हैं आज के वीडियो में मुझे यही बताना था।
तो उम्मीद है दोस्तों कि आज की इस वीडियो से आप सीख चुके होंगे कि कैसे एक ही डॉक्यूमेंट्स पर डिफरेंट डिफरेंट तरह का हेडर सेट करते हैं, यानी चैप्टर वाइज आप अलग-अलग चाहें तो बिल्कुल आसानी से लगा सकते हैं। अगर अब भी कोई डाउट रह गया हो तो आप वीडियो को फिर से प्ले करके देख सकते हैं। पहले की जो सारी वीडियोस हैं उनको देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख लें। बीच-बीच में मैं computer और मोबाइल फ़ोन से एक कुछ-कुछ टिप्स और ट्रिक्स आपको बताता रहूँगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।